हेलो दोस्तों टेकनिक यूटूब चैनल में आपका फिरसे स्वागत है आज की वीडियो आपके लिए इंटरस्टिंग और हैलफुल दोनों होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या आप कैसे प्रेंटम की तरफ से आने वाला पी बाइस सो प्रेंटर की ड्राइवर को अपने कंप्यूटर या लैप्टॉप में इंस्टॉल करके उसे प्रेंट दे पाएंगे वो भी बड़ी असानी से तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो पहले चैनल को लिखना है पेंटरम पी बाइसो ड्राइवर उसके बाद पहले नंबर की वैब साइट को ओपन करना है आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा अब यहां पर आपको सर्वीस एंड सपोर्ट के अंदर ड्राइवर फाइल डाउनलोड में जाना है अब यहां पर आपको छेंच बटन से इसे चेंज ब्राइव कर सकते हैं तो मेरी ratel इंडौ साही है नीचे आके इस डाउंडन बटन से इसे डाउनलोड कर लेता हूं ता आप दीख सकते हैं ड्राइवर डाउनलोड होने लग गया है कि अब मैं इसे टेक्स्टव आई अग्री नेक्स्ट अभी डिटेक्ट कर रहा है कि आपका प्रिंटर कंप्यूटर या लैप्टॉप से अटेच है कि नहीं है तो मैं अपना प्रिंटर अपने कंप्यूटर से अटेच करता हूं आप देख सकते हैं यह प्रिंटर है इसे ओपन करता हूं और इसमें power cable attach करके और data cable भी attach करता हूँ जैसे ही मैं data cable attach करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे USB highlight हो जाता है अब में उन-click installation पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं driver install हो रहा है अब आप देख सकते हैं driver install हो चुका है तो मैं यहाँ पे print test page करता हूँ ओके तो आप मैं printer में paper add करता हूँ और आप दिखेंगे light blink हो रही है इसमें paper ले लिया है और print भी दे दिया है तो कुछ इस तरह से आप खुद से ही अपने printer का driver computer में install करके print दे सकते हैं तो रोज तो वीडियो ची लगे हो तो प्लीज वीडियो लाइक करना शेर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना थैंस वर वाचिं दिस वीडियो